दोस्तों, सुबह सुबह एक खबर निकलकर सामने आई है कि किस तरीके से चीन जो है इस युद्ध में योद्धा बनता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से अमेरिका पर हमला करने की तैयारी ईरान कर रहा था, ठीक वैसा ही चीन की तरफ से भी अब ऐलान जंग कर दिया गया है। अगर खबरों की बात करें, जी हाँ दोस्तों, स्प्रिंटर की बात करें तो स्प्रिंटर जो वेबसाइट है और सोशल मीडिया पर लगातार इस तमाम युद्ध की जानकारी दे रहा है। स्प्रिंटर की हवाले से ये खबर बताई जा रही है कि चाइना ने अमेरिका के बिल्कुल करीब मिसाइलें अपनी जो है वो पहुंचा दी है। स्प्रिंटर ट्वीट करते हुए लिखता है कि चीन ने बैलिस्टिक मिसाइलों को अमेरिका के करीब पहुंचा दिया है। जो चीन का सबसे खतरनाक मिसाइल है वो अमेरिका के करीब पहुंचा दिया गया है। चीन ने दक्षिण इलाकों में डी एफ ट्वेंटी सिक्स मिसाइलें तैनात कर दी है। ये 4000 किलोमीटर की उड़ान रेंज वाली आधुनिक मिसाइल है। सबसे हाईटेक मिसाइल जो है वो चाइना की अमेरिका के करीब पहुंचा दी गई है। वो प्रशांत महासागर में गुआम द्वीप पर अमेरिकी ठिकानों पर हमला करने में सक्षम है। तो इस तरीके की जानकारी आ रही है। तस्वीरों के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि स्प्रिंटर जो ये वीडियो शेयर करते हुए जानकारी दे रहा है, जहां पर जो आ, कहते नहीं जो सामान ढोता है मालगाड़ी, उस पर बड़े-बड़े ट्रक्स जो है वो लदे हुए हैं। इनफैक्ट ट्रेन तक इस मालगाड़ी पर लदा हुआ है और इस मिसाइल को ले जाता हुआ दिखाई दे रहा है। आप ट्रेन और वीडियो के मतलब जो ट्रेन है आप उसका देख तस्वीर देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है चाइना अपने तमाम मिसाइल को अमेरिका के करीब पहुंचाता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि ये लड़ाई और ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आ रही है। इज़राइल की तरफ से छोटे-छोटे बच्चों को, मासूम बच्चों को जो है निशाना बनाया जा रहा है। उनके साथ हर वो चीज़ें की जा रही है जो एक इंसान तो कर ही नहीं सकता है। बस इतना आप जान लीजिए कि इंसान जो है वो इस तरीके की हरकत नहीं कर सकता है जो इज़राइल की तरफ से की जा रही है। और लगातार आप ये भी देखते हैं कि किस तरीके से मीडिया आपको दिखा रहा है कि इज़राइल जो है कितना इनोसेंट है, लेकिन इज़राइल की और भी तस्वीरें सामने आ रही है। जो फ़िलिस्तीन के पत्रकार हो गए, जो स्वतंत्र पत्रकार हैं, वो ये तमाम वीडियो शेयर कर रहे हैं और बता रहे हैं कि किस स्थिति में फ़िलिस्तीन के लोग हैं। लेकिन जो खबरें आपको यहाँ दिखाई जा रही है वो सरासर गलत और झूठ खबरें आपको फैलाई जा रही है, क्योंकि एजेंडा जो इनका है वो वही है। और जिस तरीके की तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, चाहे वो फ़िलिस्तीन मीडिया के हवाले से हो या दुनिया भर के मीडिया के हवाले से हो और कुछ चैनल्स हैं उनके हवाले से हो, तो वो तमाम तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से तस्वीरें क्या कह रही हैं और ये जो मीडिया वाले हैं जो आपको स्टूडियो में बैठकर लड़वाने का काम करते हैं वो क्या कर रहे हैं। तो चाइना इस युद्ध में पहले तो छः छः पानी वाली जहाज़ें भेजी, उसके बाद छः आसमानी जो है फाइटर जेट वो भेजा और अब अपने मिसाइल टैंकरों के साथ वो अमेरिका के करीब पहुंच चुका है। यानी कि चाइना के मंसूबे जो है वो ठीक नज़र नहीं आ रहे हैं। और कल भी जैसा कि मैंने आपको ये कहा था कि वो ईरान के साथ उसने अपना पूरा फुल सपोर्ट, फुल समर्थन जो है ईरान को दे दिया है। आपको कुछ खबरें भी बता दूं दोस्तों कि इस वक्त क्या हो रहा है, किस तरीके की तस्वीरें आ रही है, क्या यहाँ के पोर्टल और क्या यहाँ के न्यूज़पेपर के ज़रिए लोगों को बताने की कोशिश की जा रही है। तो ज़रा आप भी देखिए कि क्या कुछ दिखाया जा रहा है, क्या कुछ बताया जा रहा है। दैनिक भास्कर लिखता है कि इज़राइल का सीरिया के मिलिट्री बेस पर हमला हो गया है। यूएन चीफ ने सीज फायर की मांग की, कहा हमास की सज़ा सभी फ़िलिस्तीनियों को देना गलत है। तो इज़राइल जो है अपने मंसूबे को आगे लेकर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, इधर उधर जहां मर्ज़ी वहां वो फायर कर रहा है। कल भी एक खबर पड़ रही थी जिस खबर में बताया जा रहा था कि गलती से उसने मिस्र बेस पर, जी हाँ मिस्र कैंप बेस पर फायर कर दिया। अब सोचिए कि गलती से ये मिसाइलें दाग दी जा रही है इज़राइल की तरफ से। क्या उसे युद्ध के बारे में पता नहीं है कि युद्ध कैसे लड़ा जाता है? ऐसे तो आप बड़ी बड़ी धमकियां दे रहे हैं, लेकिन हमले करने के लिए आप हर तरफ हमला करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अगर ऐसे में मिस्र की तरफ से जवाबी हमला हो जाए तो फिर क्या होगा? फिर इज़राइल किस ओर भागेगा? क्योंकि चार तरफ से तो अभी इज़राइल घिरा हुआ है, चार तर, चारों तरफ से उसे सबक सिखाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अगर मिस्र भी आ जाए इस लड़ाई में, हालांकि इस लड़ाई में वो पहले से ही है, मदद करता हुआ फ़िलिस्तीन को दिखाई दे रहा है। मिस्र बॉर्डर से जो है राफ़ा बॉर्डर, वहाँ से तमाम सामान जो है वो फ़िलिस्तीन के नागरिकों को पहुँचाया जा रहा है। लेकिन इज़राइल जिस तरीके से गोले बारूद दाग रहा है ये सही नहीं है दोस्तों। आज उन्नीसवां दिन हो चुका है, जंग का उन्नीसवां दिन। इजरायली सेना ने कल यानी कि मंगलवार को सीरिया के मिलिट्री बेस पर हमला किया और इजरायली सैनिकों ने बताया कि सीरिया की तरफ से गोलन हाइट्स में इजरायली समुदाय पर रॉकेट दागे गए थे, जिसके बाद उन्होंने ये कार्रवाई की है। तो इस तरीके से वो कह रहा है कि उनकी तरह उनको सब दाग रहे हैं, फिर उसके बाद वो जवाबी कार्रवाई दे रहा है। जवाबी में वो सीज़ फायर कर रहा है और मिसाइलें दाग रहा है। तो इस तरीके से जो है इज़राइल की तरफ से लगातार बयान आ रहा है। वो खुद कभी कुछ नहीं कर रहा है, बस लोग उसे उकसा रहे हैं, ऐसा इज़राइल कहता है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।